सद्गुरू श्री ब्रह्मा चैतन्य महाराज गोंदव लेकर इनका प्रवचन साज जुलाई बालग बनकर भगवान के समीब जाएं इस संसार में कर्म किये बिना कौन रह सकता है? किन्तु कर्म यथाविधी संपन नहीं होता, उसका कारण ये है कि हम कर्म क्यों कर रहे हैं, इसका हमें भान नहीं होता अधिश्ठान के बिना कर्म सिद्ध नहीं होता मालिक का आधार हो तो कर्म करने वाले को जोश आता है कुछ अच्छे कर्म मार्गी लोग, भक्ती मार्गी लोगों को दोश देते हैं, जो भक्ती भाव में रत रहता है, वो किसी को दोश नहीं देता मैं कौन हूँ? ये समझने के लिए ज्यान और भक्ती दोनों की आवश्चक्ता होती है वैसे ही ब्रह्म सत्यम जगन मिध्या कहने पर भी उसका अनुभव प्राप्त होने के लिए कर्म करना ही पड़ता है उपासना भगवान को जान कर करें छोटा बच्चा मा के मूह की तरफ देखते हुए चुपचाप दूद पीता रहता है उसी तरह समर्थ रामदास जैसे महापुरुषों ने जो कहा है वो हम चुपचाप करें आँखे मूंद कर जितना काम होगा अंधश रद्धा से जो होगा वो आत्मविश्वास से ज्ञान के नेत्र खुले रखकर अर्थात ज्ञान का प्रैत्न करके भी नहीं होगा बालक बनकर ही भगवान को पहचाने इसमें एक ही बाधा होती है वो है हमारी विद्वत्ता भक्त बालकों की तरह बरताओ करते हैं इसलिए भगवान उनसे प्यार करते हैं कोई ऐसा कहेगा कि जब हमारा और उसका परिचय ही नहीं है तो उसकी पूजा कैसी करें उसको पहचानने की सिवाए उसका भजन ही नहीं करूँगा ऐसा सोचना पागलपन ही है भगवान को अनेक मारगों से जाना जा सकता है भगवान की ओर जाने के लिए मारग पर पहले अग्रेसर होना जरूरी है संतों ने अखंड जागरत रहने का मार्ग बताया है देह से ग्रहस्थि करो, कि तु मन भगवान के प्रति समर्पित करो मन जब तक भगवान के प्रति स्थिर नहीं होता, तब तक आप चाहे जो प्रयत्न करें उसका कोई उपयोग नहीं होता ध्येय, यदि सत्य नहीं हो, तो चित्त की स्थिर्ता नहीं होगी किन्तु जो ध्येय सत्य है, उस पर पूर्ण श्रध्धा चाहिए भगवान मेरे है, ऐसा कहने के बज़ाए, मैं भगवान का हूँ, ऐसा कहे, तो श्रध्धा उत्पन्न होती है समुद्र की लहर होती है, लहर का समुद्र नहीं होता साधना में निश्चित्ता हो तो संतोष होता है इसलिए साधन श्रद्धा से करें जैसे श्रद्धा वैसे फल हम भगवान के स्मरण में निर्भर रहें ग्रेस्थी में कभी धीरज ना छोड़े जिस प्रकार चीटियों के रानी को उसके जगह से हटाया कि उसके साथ रहने वाले हजार चीटियां उसके पीछे गायब हो जाती है वैसे ही एक देह बुद्धि को हटा दें तो हमारे मन में उपने वाले हजारों संकल्प गायब हो जाएंगे इस देह बुद्धी के परे जाने के बाद जो ज्ञान होता है उसको आत्म ज्ञान कहते हैं ऐसा आत्म ज्ञान होने पर जो पूर्ण संतोश होता है वही भगवान का यथार्थ दर्शन होता है भक्ति मार्ग ये प्रेम मार्ग है ग्रहस्थी का प्रेम भगवान के लिए हो जाए तो भक्ति हो सकती है जान की जीवन स्मर्ण जय जय राम जान की जान की जीवन स्मर्ण जय राम